दोस्तों नमस्कार, इलेक्ट्रिकल एंड मोर चैनल में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम motion sensor के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों motion sensor जो होता है वह हमारे घर के अंदर जो लाइट होती है उसको automatic बंद और चालू करने के काम आता है। यदि हम हमारे घर के अंदर हैं तो उस कंडीशन में लाइट चालू रहेगी और हम यदि घर से बाहर चले जाते हैं तो automatic लाइट बंद हो जाएगी। उसके साथ ही motion sensor हमारे घर में सेफ्टी का काम भी करता है। इस डिवाइस को लगाकर आप घर में चोर से बच सकते हैं। इस डिवाइस को लगाकर आप घर में कैमरे को automatic चालू और बंद कर सकते हैं। उसके साथ ही लाइट को भी automatic बंद और चालू कर सकते हैं, जिससे आपके घर की बिजली की बचत भी होगी, घर की सेफ्टी भी बढ़ेगी। तो फ्रेंड्स अब स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमने motion sensor लिया है। motion sensor जैसा कि आप मेरे हाथ के अंदर देख सकते हैं, इस तरह का motion sensor होता है। किसी भी मूवमेंट को ये कैच करता है और उसके द्वारा ये लाइट को बंद और चालू करता है। ये motion sensor का कंट्रोलर होता है। काफ़ी सारे motion sensor के अंदर इस तरह का कंट्रोलर लगा हुआ आता है, लेकिन हमने जो मंगाया है इसके अंदर ये कंट्रोलर अलग से आया है। तो ये कंट्रोलर motion sensor के साथ ही लगेगा और इसमें कनेक्शन होंगे। उसके बाद हमने यहाँ पर एक लैंप होल्डर लिया है और एक बल्ब लिया है। इस लैंप होल्डर को हम कनेक्ट करेंगे और बताएंगे कि किस तरीके से लाइट बंद और चालू होती है। अब इसके कनेक्शन कर लेते हैं। कनेक्शन करने के लिए हमने यहाँ पर वायर ले लिए हैं। आप देख सकते हैं हमने ब्लू कलर के और येलो कलर के दो दो वायर लिए हैं। इन वायर से हम इसके कनेक्शन करने वाले हैं। अब इसके अंदर हम देख लेते हैं कि आपको कहाँ पर वायर जोड़ने हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर L, N और S1 और S2 दिया हुआ है। तो दोस्तों L का मतलब है कि आपको यहाँ पर फेज वाला वायर लाके जोड़ना है, N का मतलब है कि आपको यहाँ पर न्यूट्रल वाला वायर लाके जोड़ना है और S1 वाला मतलब है कि आपको यहाँ पर बल्ब वाला वायर लाकर जोड़ना है। तो दोस्तों अब इसके जल्दी से कनेक्शन कर लेते हैं। यहाँ पर येलो कलर का जो वायर है इसे हमने फेज वाला वायर बनाया है। तो फेज वाला वायर हमें L वाली जगह पर ले जाकर जोड़ देना है। जैसा कि आप देख सकते हैं इस टर्मिनल पर हमने येलो कलर का वायर जोड़ दिया है। अब हमें न्यूट्रल वाला वायर जोड़ना है। न्यूट्रल वाला वायर जो है उसे हमने ब्लू कलर का लिया है। ब्लू कलर का वायर हमें N वाली जगह पर ले जाकर कनेक्ट कर देना है। इस तरीके से आपको ये कनेक्शन करने हैं। अब हमें S1 वाले टर्मिनल पर फिर से येलो वाला वायर जोड़ना है। ये जो येलो वाला वायर लिया है ये वायर हमारे बल्ब के लैंप होल्डर में जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरीके से वायर आपको कनेक्ट करने हैं। यहाँ पर हमने कंट्रोलर पर वायरिंग कर ली है। अब हमें ये वायर लैंप के अंदर और लैंप होल्डर पर ले जाना है। यहाँ पर हमने लैंप होल्डर ले लिया है। इस लैंप होल्डर पर हमें इसके कनेक्शन करने हैं। जैसे कनेक्शन मैं आपको बता रहा हूँ आप उसी तरीके से कनेक्शन करिएगा। यदि आप गलत कनेक्शन करेंगे तो आपका ये सेंसर काम नहीं करेगा। तो ये जो येलो वाला वायर है इस येलो वाले वायर को हम इस होल्डर पर जोड़ लेंगे। हमने यहाँ पर एक और ब्लू वाला वायर लिया है। ये इस ब्लू वाले वायर से हम न्यूट्रल सप्लाई देंगे। हमारा जो लैंप होल्डर है लैंप होल्डर के अंदर न्यूट्रल सप्लाई इस ब्लू वाले वायर से ही आएगी। तो अब हम कनेक्शन कर लेते हैं। यहाँ पर हमने ब्लू वाला वायर कनेक्ट कर लिया है। अब हम येलो वाला वायर भी इस लैंप होल्डर पर कनेक्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से ब्लू और येलो वाला वायर हमें लैंप होल्डर पर कनेक्ट करके लैंप को फिर से असेंबल कर लेना है। अब हमने यहाँ पर लैंप होल्डर और कंट्रोलर के कनेक्शन कर लिए हैं। अब इस कंट्रोलर के ऊपर हमें ये सेंसर लगाना है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो सेंसर लिया है हमने इसे इस कनेक्टर के ऊपर लगा देना है और बल्ब होल्डर में बल्ब को कनेक्ट कर देना है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमने ब्लू वाला वायर लिया है इन दोनों ब्लू वाले वायर को एक साथ करके हमें न्यूट्रल सप्लाई देनी है और येलो वाले वायर से हमें फेज सप्लाई देनी है। और ब्लू वाले और येलो वाले वायर को हमें इस एक्सटेंशन बोर्ड के अंदर इस तरीके से लगा देना है। यहाँ पर हमारा सेंसर के साथ कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसकी सेटिंग कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर दो बटन दिए हुए हैं। इस सेंसर के अंदर दो बटन दिए हुए हैं। इन दो बटन से हम इस सेंसर की सेटिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
ये जो सेंसर है ये ड्यूल सेंसर है। काफ़ी सारे जो सेंसर आते हैं वो सिंगल होते हैं, यहाँ पर हमने ड्यूल सेंसर लिया है। इस ड्यूल सेंसर से हमें ज़्यादा रेंज तक की कैपेसिटी मिलेगी। इससे हमें 10 मीटर तक की कैपेसिटी मिलती है, मतलब 10 मीटर के अंदर ये सेंसर काम करेगा। इस सेंसर के अंदर एक तरफ लक्स दिया हुआ है और दूसरी तरफ टाइमिंग दिया हुआ है। दोस्तों लक्स का मतलब तो ये होता है कि हमारा सेंसर कितनी दूर से काम करेगा, उसकी सेटिंग हम यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर टाइमिंग दिया हुआ है। टाइमिंग का मतलब ये है कि हम कितनी देर के लिए हमारे सेंसर से लाइट को ऑन रखना चाहते हैं या फिर किसी डिवाइस को ऑन रखना चाहते हैं। यहाँ पर 1 मिनट से लेकर 30 मिनट तक का टाइमिंग दिया हुआ है, मतलब 30 मिनट तक के लिए हम इस सेंसर को यदि ऑन रखना चाहते हैं तो 30 पर इस नॉब को कर देना होगा, यानी 30 मिनट तक कोई motion नहीं होगा तो भी लाइट जलती रहेगी। यहाँ पर जो सेंसर आपको मैं बता रहा हूँ ये ड्यूल सेंसर है। काफ़ी सारे जो सेंसर आते हैं वो सिंगल सेंसर होते हैं, यहाँ पर ड्यूल सेंसर हमने लिया है। इस सेंसर के द्वारा ज़्यादा कैपेसिटी, ज़्यादा दूरी से हम लाइट को ऑन और ऑफ करा सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हम इसकी भी टेस्टिंग कर रहे हैं। अभी हमने इसके अंदर जो टाइमिंग है उसे 1 मिनट रख दिया है, यानी 1 मिनट तक यदि हम कमरे में नहीं रहेंगे तो ये लाइट automatic बंद हो जाएगी। अब इसको हम चेक कर लेते हैं कि हमारा सेंसर वर्किंग करता भी है कि नहीं करता है। अब हम इसको चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए हम इस स्विच को ऑन करेंगे। स्विच को ऑन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर सेंसर के अंदर रेड लाइट ग्लो हो रही है। रेड लाइट का मतलब ये है कि अभी हमारा सेंसर वर्किंग कंडीशन में आ गया है। यदि इस सेंसर के सामने कोई ऑब्जेक्ट आएगा, कोई आदमी आएगा तो लाइट automatic जल जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं अभी मैंने हाथ से इसके सामने इशारा किया तो ये लाइट जल गई है और थोड़ी देर बाद देखिएगा दोस्तों ये लाइट automatic बंद हो जाएगी। यहाँ पर मैंने वीडियो को फास्ट कर दिया है ताकि जल्दी से वीडियो खत्म हो जाए। इसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर जल्दी से हमारी लाइट बंद हो गई है और यहाँ पर रेड लाइट वापस से चालू हो गई है। और वापस से इसके सामने कोई मूवमेंट होगा, कोई हलचल होगी या कोई आदमी 10 मीटर के दायरे में आएगा तो automatic लाइट जल जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने हाथ से मूवमेंट करी है तो ये लाइट जल गई है। दोस्तों ये सेंसर बहुत ही काम का है, ये घर में आपके सेफ्टी के काम भी आ सकता है। जैसा कि इस सेंसर के अंदर हम कैमरा भी फिट कर सकते हैं। इस सेंसर के द्वारा हम घर के अंदर इलेक्ट्रिकल बेल को भी कनेक्ट कर सकते हैं। यदि आप इस सेंसर को घर के बाहर लगाकर घर के अंदर इलेक्ट्रिकल बेल को लगा देंगे तो उस कंडीशन में आपके घर के बाहर कोई व्यक्ति आएगा तो घर की बेल automatic चालू हो जाएगी। उसके साथ ही यदि आप कैमरा लगाएंगे तो वो कैमरा भी automatic चालू हो जाएगा यदि आपके घर के अंदर कोई व्यक्ति आता है तो। इससे आप अपने घर की सेफ्टी को बढ़ा सकते हैं, इससे आप अपने घर के बिजली को बिल को भी कम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और आप इसी तरह के वीडियो चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। दोस्तों इस सेंसर का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर आप इस सेंसर को परचेज भी कर सकते हैं। इसे मैंने अमेजोन से 300 रुपये के अंदर मंगाया है। आप चाहें तो इस डिस्क्रिप्शन के अंदर जाकर उस लिंक को क्लिक करके इसे परचेज कर सकते हैं।